अस्सलाम अलेकुम विटामीन आइरन कैल्शियम फाइबर से भरपूर गोंगुण पाक की रेसेपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जिसे बनाने में ना तो दूद ना मावा ना चाशनी चाहिए तेस्ट में ला जवाब जिसे खाते ही मुह में गुलसा जाए हाफ कप गोंद जिसे एडेबल गम भी कहते हैं सर्दियों में एनर्जी से भरपूर गोंद खाने के बहुत सारे फायदे हैं और विंटर में खास कर इसकी अलग-अलग डिशस बनाई भी जाती है तो यहाँ पे मैंने हाफ कप गोंद को एक ग्रांडिंग जहर में डाल दिया है और अब इसे एकदम बारीक पीस लेंगे तो यह देखिए इसे एकदम फाइन पौडर मैंने बना लिया है अभी इसे साइट पे रखेंगे अभी कड़ाई में 1 टेवल स्पून गी डालेंगे जब यह गरम हो जाएगा तो इसमें थोड़े से ड्राइफूट्स डाल देंगे यहाँ पे मैंने थोड़े से सुखे नारियल को काट कर लिया है और थोड़े से काजू और बदाम घी के साथ हलका सा इसे फ्राइ कर लेंगे घी के साथ हलका सा फ्राइ करने से इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा थोड़ा क्रंची हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने इसे फ्राइ कर लिया है इसे प्लेट में निकाल लेंगे जब ठंडा हो जाएगा तो इसे भी पल्स मोट पर पिस लेगे लगतार इसे नहीं चलाईएगा वरना ये dry fruits तेल छोड़ देगे और अब इसी कड़ाई में सारा गी डाल देगे थोड़ा सबचा लेगे इसमें से इस गून पाक को बनाने में मैंने टोटल एक कप गी का यूज किया है फ्लेम लो टू मीडियम पे रखेंगे और जब गी गरम हो जाएगा इसमें डालेंगे एक कटोरी या एक कप गेहूं का आटा जिसे हम रोज रोटी पराठे वगरा बनाते हैं अब इस आटे को लगतार चलाते हुए भूनेंगे हमें तब तक भून ना है जब तक कि इसका कलर न चेंज हो जाए हलका सा डार्क हो जाए सोंदी सोंदी से खुशबूना आने लगे अभी यह दिखने में आपको रूखा रूखा लग रहा होगा लेकिन जैसे जैसे यह भूनता जाएगा आटा गी छोडता जाएगा और यह गीला सा हो जाएगा अगर आटे में गी कम लगे तो थोड़ा सा गी और एट कर लिजगा लगतार आटे को भूनते जाएंगे जितना बढ़ियां आप दीमी आज पे आटे को भूनेंगे उतनी अच्छी गोंद की बर्फी बनेगी तो यह देखें आटे का कलर चेंज हो गया है बहुत ही बढ़ियां सोंधी सोंधी से खुश्बू आ रही है और इसमें से गी भी अलग हो चुका है अब इस स्टेश पे फ्लेम एकदम लोपे कर देंगे और जो गोंद आपने पीस कर रका है न उसे थोड़ा थोड़ा इसमें डालते जाएगे और इसे मिलाते जाएगे जैसे ही आप इसमें गोंद ढालेंगे इसमें बबल्स बनने लगेगे गरम आटे के साथ गूंद फूलने लगेगा, गूंद को अलग से फ्राइ करने की ज़ commendे ही नहीं है या आटे के साथ अच्छी तरह फ्राइ हो जाएगा. गोंद मिलाने के बाद आटे का टेक्चर पूरा चेंज हो चुका है अच्छी तरह गोंद और आटे को मैंने मिक्स कर लिया है अब इसमें काजू, बदाम, नारियल वगरा जिसे मैंने ग्राइंड करके रखा था वो सारा इसमें डाल देंगे और सारी चीजों को मिक्स कर लेंगे अब इसे और भी ज़्यादा हिल्दी बनाने के लिए इसमें एड करेंगे वंटी इस्पून ड्राय जिंजर पौडर यानि सोंट का पौडर सोंट है पेन रिलीव की तरह काम करता है इसलिए आप इसे जरूर एट किजेगा सोंट की तासीर काफी गरम होती है जिसकी वज़े से यह सीजनल, सरदी जुकाम, फ्लू वगरा से बचाने में आपकी मदद करता है साथ ही एट करेंगे 1 टी स्पून वाइट पेपर पौडर यानि की सफेद दखनी मिर्च या सरदर्द, जोडों के दर्द और आखों के लिए भी बहुत जादा फायदे मन्द है और या विटामिन सी से भरपूर होता है साथ ही इसमें फ्लेवर के लिए एट करेंगे 1 टी स्पून हरी लाइची का पौडर अब सारी चीजों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और अब इसी स्टेच पे फ्लेम बंद कर देंगे इसके अंदर अब हमें गूड़ एट करनी है लेकिन अभी यह काफी गरम है गूड़ डालने से पहले इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है जब तक यह थोड़ा ठंडा हो रहा है इस बरफी को सेट करने के लिए बरफी ट्रे या फिर इस तरह किसी भी स्टील की प्लेट में जो घी मैंने बचा कर रखा था ना उसे डाल कर अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे जिस कप या कटोरी से आपने आटा लिया है उसी कप या कटोरी से आपको गूड़ लेना है यहाँ पे गूड़ को मैंने चाकू से पतला-पतला काट लिया है गुड डालकर इसे अच्छी तरह मिलाएंगे ध्यान रखिएगा इसे पूरा ठंडा नहीं करना है वरना गुड मेल्ट नहीं होगा या इतना गरम है कि गुड इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी अच्छी तरह मिलाने के बाद इसे ग्रीस की उई प्लेट में निकाल लेंगे अभी या आपको दिखने में बिखरा बिखरा सा लग रहा होगा लेकिन बहुत ही अच्छे से बर्फी सेट हो जाएगी इस तरह दबाते हुए इस प्रेट करेंगे या फिर इस तरह की कोई स्टील की कटोरी से दबाते हुए अच्छी तरह सेट कर लिजिए सर्दियों में इस तरह गुड से बनी मिठाईयां बहुत ही फायदे मन्द होती है क्योंकि गुड में डेर सारा आइरन और फाइवर होता है आप अपने हिसाब से इसमें कट के निशान लगा दीजिए मैंने डायमंड शेप में कट लगाया है अभी यह गरम है इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे जिसे यह अच्छी तरह सेट हो जाएगा आदे गंटे में यह अच्छी तरह सेट हो चुकी है तो यह हमारी सर्दियों की खास गोंद गुड की बर्फी तयार है यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट बर्फी हमारी बनकर तयार हुई है सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी बर्फी जिसे खाते ही मुँ में गुलसा जाए बढ़ती ठंड में इस तरह की चीजें खाने का अपना अलगी मज़ा होता है एकदम पर्फेक्ट और बहुत ही सॉफ्ट या बर्फी बनकर तयार हुई है खाने में यह जितना सुपर टेस्टी है न इसके फायदे उससे कहीं जादा है पढ़ने वाले बच्चों के लिए भी यह गुण पाक बहुत फायदे मन्द है और इसे बनाने के लिए मैंने कोई दूद या मावा यूज नहीं किया है इसलिए इसे आप बनाकर इस्टोर भी कर सकते हैं आप अपने लिए अपनी फायमली के लिए इस तरह गोन गुण पाक की बरफी बनाकर स्टोर कर लिजे अब पूरी सर्दी इसे इंज्वाइ कीजिए तो जरूर ट्राइ कीजिएगा मेरी इस हेल्दी रेसिपी को और अपना फिडबेक हमसे जरूर शेयर कीजिएगा रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा प्लीस को कुवित लाडली को सबस्क्राइब कीजिए फिर मिलेंगे इंशालला एक नई और मज़दार सी रेसिपी के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो अल्ला हाफिज